नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बासमती धान की पांच उन्नतशील वैरायटी के बारे में। किसान भाइयों, बासमती धान की खेती बहुत लंबे पैमाने पर होती है और बासमती धान दुनिया का सबसे महंगा धान है, अर्थात दुनिया में सबसे महंगा बिकने वाला जो धान है वो बासमती धान है। किसान भाइयों, बासमती धान की यदि हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो खाने में प्रयोग किया जाता है वो बासमती धान किया जाता है। तो इन पांचों वैरायटी के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि आप इन वैरायटी की नर्सरी किस समय डाल सकते हैं और नर्सरी डालने के लिए आपको कितने बीज की आवश्यकता पड़ेगी किसान भाइयों। और किसान भाई, इनकी जो फसल होती है वो कितने समय में तैयार हो जाती है और फसल तैयार होने के बाद में जो हमें पैदावार मिलती है वो कितनी मिलती है और किसान भाई, इन वैरायटी के अंदर कौन-कौन से रोग आते हैं, पूरी बात करेंगे, पूरी जानकारी देंगे आपको। तो आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले ऐसे ही नए वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त होते रहें। किसान भाई, यदि आप बासमती धान की खेती करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है किसान भाइयों, क्योंकि किसान भाई, हम जिस वैरायटी का सिलेक्शन करते हैं यदि हमें उसके बारे में संपूर्ण जानकारी होती है, उसे लगाने से लेकर और उसकी फसल तैयार होने तक, तो हम अपनी फसल से एक बढ़िया और शानदार उत्पादन प्राप्त कर लेते हैं किसान भाइयों। तो किसान भाई, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पांच ऐसी वैरायटी की जानकारी देने जा रहे हैं जिन्हें लगाकर आप कम समय में अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं किसान भाइयों, और उत्पादन के साथ साथ अच्छा मुनाफा भी प्राप्त कर सकते हैं किसान भाइयों। तो किसान भाई, अब हम बात करते हैं बासमती धान की पांच उन्नतशील वैरायटी के बारे में। तो पहली जो वैरायटी हमने किसान भाई रखी है ये पूसा बासमती पी बी सोलह बानवे। ये वैरायटी किसान भाई दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च हुई है और जो पंद्रह जीरो नौ वैरायटी हमारी थी पहले, उसी को क्रॉस कर कर ये वैरायटी बनाई गई है, क्योंकि पंद्रह जीरो नौ के अंदर झंडा रोग और दूसरा बकनिया रोग ये बहुत ज़्यादा आते थे। इसी को ध्यान में रखते हुए वैज्ञानिकों ने इस वैरायटी का सिलेक्शन किया है किसान भाइयों। यदि किसान भाई इस वैरायटी के नर्सरी डालने के समय की बात करें तो आप इस वैरायटी की नर्सरी लगभग पंद्रह जून तक आसानी से डाल सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाई इसकी नर्सरी डालने के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग छः से सात किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए किसान भाइयों। यदि किसान भाई इसकी फसल पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग अट्ठाईस से तीस क्विंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। यदि हम इसके अंदर रोगों की बात करें तो इस वैरायटी के अंदर एक तो झंडा रोग नहीं आता है, दूसरा बकनी रोग नहीं आता है। जो पंद्रह जीरो नौ के अंदर आता था इसके अंदर वो बीमारी नहीं आती किसान भाइयों। इसे वैज्ञानिकों ने सुधारा है, तो आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं दूसरे नंबर की वैरायटी के बारे में। तो ये जो किसान भाई हमने वैरायटी रखी है ये पूसा बासमती पी बी अट्ठारह सैंतालीस है। यदि किसान भाई हम इसके बुवाई करने के समय की बात करें तो आप इसकी बुवाई मई और पंद्रह जून तक इसकी नर्सरी आसानी से डाल सकते हैं किसान भाई। यदि हम इसकी नर्सरी डालने के लिए बीज दर की बात करें तो छः से सात किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए किसान भाइयों। यदि किसान भाई इसके यदि किसान भाई इस वैरायटी की फसल तैयार होने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग 30 से 32 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। इस वैरायटी के अंदर कोई विशेष रोग नहीं आता किसान भाइयों। किसान भाइयों, तीसरे नंबर पर जो हमने वैरायटी रखी है ये पूसा बासमती पी बी अट्ठारह छियासी है। यदि हम इस वैरायटी के नर्सरी डालने के समय की बात करें तो आप इस वैरायटी मई और 15 जून तक आसानी से डाल सकते हैं किसान भाइयों। यदि हम नर्सरी डालने के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग 6 से 7 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए किसान भाइयों। यदि किसान भाई इस वैरायटी की फसल तैयार होने की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 110 से 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है किसान भाइयों। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 25 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। किसान भाई, अब हम बात करते हैं चौथी वैरायटी के बारे में। तो चौथी जो किसान भाई हमने वैरायटी रखी है ये पूसा बासमती पी बी ग्यारह इक्कीस। यह वैरायटी खाने में काफ़ी फेमस होती है और इसका जो चावल होता है वो बारीक और पतला और लंबा होता है किसान भाइयों। यदि हम इसके चावल की प्राइस की बात करें मार्केट के अंदर तो इसका जो चावल होता है किसान भाइयों वो सौ रुपये से एक सौ बीस रुपये किलो तक बिक जाता है किसान भाइयों। यदि किसान भाई इस वैरायटी के नर्सरी डालने के समय की बात करें तो आप इस वैरायटी की नर्सरी मई और दस जून तक डाल सकते हैं किसान भाइयों। यदि इसकी नर्सरी डालने के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग सात से आठ किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए किसान भाइयों। यदि किसान भाई इस वैरायटी के पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 115 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग 25 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। बात करते हैं किसान भाइयों अंतिम और पांचवी वैरायटी की। ये जो किसान भाई हमने रखी है ये पूसा बासमती पी बी सत्रह अठारह। आपने ये वैरायटी काफ़ी सुनी होगी और काफ़ी फेमस वैरायटी है किसान भाइयों। इस वैरायटी की यदि नर्सरी डालने के समय की बात करें तो आप इसकी नर्सरी लगभग 20 जून तक आसानी से डाल सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाई इसकी नर्सरी डालने के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग सात किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए किसान भाइयों। यदि इस वैरायटी के पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग अट्ठाईस से तीस कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। किसान भाइयों, आप इन पांचों वैरायटियों में से कोई सी वैरायटी भी सेलेक्ट कर सकते हैं और अपने धान की फसल को लगा सकते हैं किसान भाइयों। ये वैरायटी है तो कम समय में पक जाती है और बम्पर उत्पादन देकर जाती है किसान भाइयों। और उत्पादन के साथ साथ किसान भाइयों इनका जो रेट होता है, जो मार्केट में इसका रेट होता है वो बहुत ही अच्छा मिलता है किसान भाइयों। और सबसे पहले ये मार्केट के अंदर बिक जाती है किसान भाइयों। तो आप इनमें से कोई सी वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। मैंने व्हाट्सएप का नंबर चैनल पेज पर दे रखा है, वहाँ से आप ले सकते हैं। और किसी भी फसल का आप फोटो डालकर आप कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाई मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छा लगी, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.